अस्सलाम वालेकुम। तो आज की वीडियो में हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो है Dihedral plane of symmetry. इससे पहले हमने जो वीडियोस में डिस्कस कर लिया है वो था axis of symmetry, axis of symmetry C one, C two, C three, C four, C five और सी सिक्स, इन सबको हमने डिस्कस कर लिया है। और इसके अलावा हमने Plane of Symmetry में सिग्मा we भी डिस्कस कर लिया है, सिग्मा एच भी डिस्कस कर लिया है और अब हमारी बारी है dihedral plane of symmetry sigma D की। Sir dihedral plane of symmetry को हम सिग्मा डी से रिप्रेजेंट करते हैं और ये होता क्या है बेसिकली, जो हमारा सिग्मा डी होता है ना, Dihedral plane of symmetry, ये ऐसा Plane of Symmetry होता है जो दो सी टू एक्सिस के दरमियान से पास करता है। ठीक है, कैसे का करता है ये? Passes between two C two axis. ठीक है, दो सी टू के दरमियान से इसने पास करना है और पास किस तरह से करना है, अलॉन्ग the principal axis, यानी ये कैसे होगा, पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस। ठीक है, यानी कि हमारे पास जो सी टू होंगे ना, जो हमारे पास होगा प्लेन जो होगा, सिग्मा डी जो होगा, ये हमेशा पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस होगा। ठीक है, और दूसरी बात, ये हमेशा से दो सी टूज़ को कट करेगा। ठीक है, अब इसको एक्सप्लेन करने के लिए मैं आपको बता, सिग्मा डी को फर्दर समझने के लिए आपको एक बात ध्यान में रखनी है कि हमारे पास कुछ बुक्स होती हैं वो ये कहती हैं कि अगर हमारे पास एक जो मॉलिक्यूल है उसमें सिग्मा एच अगर एग्जिस्ट नहीं करता, सिग्मा एच अगर एग्जिस्ट नहीं करता, do not exist, ठीक है, तो अगर हमारा सिग्मा एच एग्जिस्ट नहीं करता तो इस केस में हमारे पास जो जितने भी सिग्मा we होते हैं ना वो क्या कहलाते हैं, वो सिग्मा डी कहलाते हैं, प्रोवाइडेड that वो हमारे दो सी टू एक्सिस में से पास कर रहे हों। ठीक है, सिग्मा we हमारे जो होंगे ना सारे के सारे क्या कहलाएंगे, सिग्मा डी कहलाएंगे, इन केस अगर हमारे मॉलिक्यूल में सिग्मा एच एग्जिस्ट नहीं करता। ठीक है, और दूसरी बात कि अगर हमारे मॉलिक्यूल में सिग्मा एच एग्जिस्ट कर जाता है, ठीक है, यानी उसमें पाया जाता है सिग्मा एच, तो इस केस में हमारे पास दो केसेस आ जाते हैं कि अगर तो हमारे पास आ, सिग्मा we जो है वो क्या है, अगर हमारे पास जो सिग्मा we है यानी उस मॉलिक्यूल में हमारे पास जो सिग्मा we है वो इवन है। ठीक है, इवन कैसे कि यानी कि लाइक हमारे पास फोर सिग्मा we हैं या सिक्स सिग्मा we हैं, अगर इस तरह से हमारे पास हैं सिग्मा we, तो इस केस में हमारे पास क्या होगा कि हाफ उसमें से सिग्मा एच होंगे, हाफ उसमें से सिग्मा डी होंगे और बाकी हाफ उसके सिग्मा we होंगे। ठीक है, यानी कि अगर इवन है तो इसमें से क्या होगा, फॉर एग्जांपल इवन की मैं एग्जांपल दे देता हूँ कि सिग्मा we अगर मेरे पास आ जाते हैं सिक्स सिग्मा we आ जाते हैं, तो इसमें से क्या होगा कि मेरे थ्री जो होंगे उसमें से सिग्मा we कहलाएंगे और जो बाकी थ्री होंगे वो मेरे क्या कहलाएंगे, सिग्मा डी। ठीक है, तो इसी तरह यानी कि मेरा क्या होगा कि अगर इवन नंबर आता है तो इवन में हमने डिवाइड करना है। ठीक है, कि हमारे पास हाफ क्या हो जाएंगे, हाफ हमें सिग्मा we कहलाएंगे और बाकी के हाफ क्या कहलाएंगे, सिग्मा डी।
ठीक है। और हमारे पास इवन के केस में ये होता है। और अगर हमारे पास हो जाए ऑड, ठीक है, अगर हमारे पास आ जाए odd, odd like one three five seven, अगर इस तरह से आ जाए तो हमारे पास हम कहेंगे हमारे पास सिग्मा डी एग्जिस्ट नहीं करता, sigma D do not exist, ठीक है। यानी कि ये देख लें कि हमारे पास ऑड में सिग्मा डी जो है वो एग्जिस्ट नहीं करता, जबकि अगर हम इवन की बात करें, इवन की बात में हमारे पास हाफ सिग्मा डी कहलाएंगे, हाफ सिग्मा वी कहलाएंगे। लाइक अगर मैंने इवन की एग्जांपल ये दे दी आपको, ठीक है, अब मैं आपको ऑड की एग्जांपल देता हूँ। ऑड की एग्जांपल फॉर एग्जांपल हमारे पास एक मॉलिक्यूल है, इसमें तीन सिग्मा वी एग्जिस्ट कर रहे हैं, तो वो तीनों के तीनों सिग्मा वी ही कहलाएंगे, उनमें से कोई भी सिग्मा डी हमारे पास नहीं होगा, चाहे वो सी टू एक्सिस के दरमियान से ही पास कर रहा हो, चाहे वो दो सी टू एक्सिस के दरमियान से ही पास कर रहा हो, लेकिन आ, हम उसको सिग्मा डी नहीं कहेंगे, ठीक है। यानी कि वो तीनों के तीनों क्या कहलाएंगे, तीनों के तीनों ही सिग्मा वी कहलाएंगे, ठीक है। तो चलें इस सारी चीज़ को मैं एलाबोरेट करता हूँ आपको एग्जांपल के ज़रिए। सबसे पहले मैं एग्जांपल लेता हूँ B F three, B F three, ठीक है। अब बी एफ थ्री में मेरा जो एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो कौन सा है? बी एफ थ्री में मेरा एक्सिस ऑफ रोटेशन, जो मेरा प्रिंसिपल एक्सिस ऑफ रोटेशन है वो कौन सा है? वो ये वाला एक्सिस ऑफ रोटेशन है ना, बिल्कुल ऐसे कि मैं अगर ऊपर से ऐसे लेके आता हूँ और मैं इसको रोटेशन देता हूँ, यानी ऊपर से ऐसे लाने के बाद मैं इसको ऐसे रोटेशन देता हूँ, ऐसे रोटेशन देता हूँ, यानी कि इस तरह रोटेशन देता हूँ, तो क्या होगा कि मेरा सी थ्री एक्सिस इसमें मौजूद होता है कि मैं वन ट्वेंटी डिग्री रोटेशन दूँ अगर, तो ये फ्लोरीन इसकी जगह आता है, ये फ्लोरीन इसकी जगह आता है, ये फ्लोरीन इसकी जगह आता है, ठीक है। तो ये जो होता है ना, ये मेरा होता है, मतलब बी एफ थ्री जो है ना, इसमें मेरा सी थ्री एक्सिस एग्जिस्ट करता है बिल्कुल ऐसे, ठीक है। तो अब मैंने देखा कि मेरा जो इसमें क्या एग्जिस्ट कर रहा है, सी थ्री एक्सिस एग्जिस्ट कर रहा है, यानी मेरा जो प्रिंसिपल एक्सिस है वो मेरा सी थ्री एक्सिस है। प्रिंसिपल एक्सिस क्या हो गया, सी थ्री हो गया इसमें, ठीक है। अब अगली बात मैं क्या करता हूँ कि क्या इसमें सी टू मौजूद है या नहीं है। अब मैंने देखा कि अगर मैं इस मॉलिक्यूल को यहाँ से इस फ्लोरीन से पकड़ के रोटेशन देता हूँ तो ये मॉलिक्यूल को मैं ऐसे रोटेशन देता हूँ, ठीक है, यानी कि इस मॉलिक्यूल को इस फ्लोरीन से पकड़ के मैं रोटेशन देता हूँ तो वन एटी डिग्री की ये फ्लोरीन इसकी जगह आ जाएगा, ये फ्लोरीन नीचे से घूम के इसकी जगह आ जाएगा, यानी ये मेरा ऐसे हो जाएगा ना। तो इसको मैं आपको मॉलिक्यूल के ज़रिए दिखाता हूँ। तो ये हमारा बी एफ थ्री का मॉलिक्यूल है कि इसको देखेंगे हमारे पास एक एक सी टू एक्सिस इसके अलॉन्ग एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। इसी तरह अगर मैं इस वाले फ्लोरीन के मुताबिक लूँ तो ये मेरा एक सी टू एक्सिस ऐसे एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। और इसी तरह मैं अगले फ्लोरीन के मुताबिक लूँ तो एक सी टू एक्सिस मेरा ऐसे एग्जिस्ट कर रहा है। तो मेरे पास टोटल कितने सी टू एक्सिस एग्जिस्ट कर रहे हैं, तीन सी टू एक्सिस एग्जिस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और ये बात हमने पहले भी की थी शॉर्टकट में कि हमारे पास जितना ये होगा उतने ही हमारे पास, यानी जितना ये वाला नंबर होगा उतना ही हमारे पास सी टू एक्सिस मौजूद होंगे उसमें मॉलिक्यूल में, ठीक है। तो हमने देख लिया कि हमारे पास तीन सी टू हैं। अब हमने देखना है कि क्या इसमें सिग्मा सिग्मा डी जो है वो मौजूद है या नहीं है। तो उसको देखने के लिए हमने सबसे पहले देखना है कि क्या इस मॉलिक्यूल में सिग्मा एच एग्जिस्ट करता है या इस मॉलिक्यूल में सिग्मा एच एग्जिस्ट नहीं करता। तो सिग्मा एच को ढूंढने के लिए मैं सबसे पहले क्या करूँगा कि मेरा जो है सिग्मा, सबसे पहले मैंने देखा मेरा प्रिंसिपल एक्सिस है वो कैसा है, मेरा प्रिंसिपल एक्सिस ऐसे है, ठीक है, यानी कि ये जो है मेरा इसमें जो मेरा है प्रिंसिपल एक्सिस वो कैसे है, प्रिंसिपल एक्सिस बिल्कुल मेरा ऐसे है, ठीक है। तो यानी कि अगर मैं इसके अलोंग ऐसे कोई प्लेन काटता हूँ, ठीक है, तो वो मेरा क्या कहलाएगा, सिग्मा we. ये मेरा सिग्मा we है, यानी कि इन दोनों की रोटेशन एक दो एक दूसरे की रिफ्लेक्शन आ रही है, ठीक है। इस तरह मैं ऐसे काटता हूँ तो ये भी मेरा सिग्मा we है, इसमें से मैं ऐसे काटता हूँ तो ये भी मेरा सिग्मा we है। अब मैंने देखा कि मेरे पास कितने सिग्मा वीज़ एग्जिस्ट करें, तीन सिग्मा we, ठीक है। तो अब मेरे पास सिग्मा वीज़ कितने हो गए, तीन सिग्मा वीज़ हो गए हमारे पास। अब डिपेंड करता है कि इन तीन सिग्मा वीज़ में से कितने इसमें से वो होंगे जो सिग्मा डी होंगे। तो उसके लिए हमने देखना है कि क्या इसके अंदर सिग्मा एच एग्जिस्ट करता है या नहीं। अब देखिए कि अगर मैं इसको सिग्मा एच का मतलब होता है मैं परपेंडिकुलरली कट करूँ, यानी अगर मैं इसको परपेंडिकुलरली कट करता हूँ प्रिंसिपल एक्सिस के, यानी मैं बिल्कुल इसको ऐसे प्लेन पास करता हूँ जो ऐसे कट कर दे, यानी ऐसे दरमियान से, ठीक है। ये वाला भी आधा आधा हो जाए, ये भी आधा आधा हो जाए, ये भी आधा आधा हो जाए, ये भी आधा आधा हो जाए, ठीक है, सिग्मा एच। तो मैंने देखा कि इसमें सिग्मा एच एग्जिस्ट करता है। तो इस केस में आप देखें कि हमारे पास क्या है कि अगर हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट करता है, ठीक है, तो और सिग्मा we हमारे कितने हैं, ऑड हैं, ठीक है, तो हमारे पास sigma D do not exist, यानी हमारे पास कोई भी उनमें से सिग्मा डी नहीं कहलाएगा। बेशक दो सी टू, हमारे पास तीन सी टू एक्सिस हैं, लेकिन इसमें इन इस केस में हमारे पास कोई भी मॉलिक्यूल, कोई भी हमारे पास जो होगा वो सिग्मा डी नहीं कहलाएगा। अब मैं आपको एक और एग्जांपल की तरफ लेकर चलता हूँ जो है हमारी XeCl4 की। तो XeCl4 की एग्जांपल हमें क्या कहती है कि हमारे पास जो XeCl4 है, ठीक है, इसमें हमने ये देखा कि हमारा जो प्रिंसिपल एक्सिस कौन सा था, हमारा प्रिंसिपल एक्सिस ये वाला था, बिल्कुल ऐसे वाला, और वो कौन सा था, C4 था। हमने देखा कि हमारे पास क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस C4 है, ठीक है। C4 principal axis का क्या मतलब है कि हमारे पास कितने C2 होंगे इसके अंदर, 4 C2 होंगे, ठीक है। और अगली बात हमारे पास हमने क्या देखना होता है कि हमारे पास आ, इसमें क्या सिग्मा we जो है वो कितने होंगे। तो सिग्मा we की हमने क्या बात की थी कि हमारे पास ये जो n की वैल्यू होती है, ये हमारे पास c के साथ ये जो 4 है, जो जो इसकी वैल्यू होती है उतने ही हमारे पास क्या होते हैं, उतने ही हमारे पास सिग्मा we होते हैं। ये हमने पिछली वीडियो में डिस्क्राइब किया था, हमारा जो सिग्मा we find करने का शॉर्टकट था कि हमारे पास जितना ये इसकी वैल्यू है उतने ही हमारे पास क्या होंगे, उतने ही हमारे पास सिग्मा we होंगे। तो मतलब इसमें हमारे पास इस मॉलिक्यूल में हमारे पास कितने सिग्मा we हैं, इस मॉलिक्यूल में हमारे पास 4 सिग्मा वीज़ एग्जिस्ट करते हैं। अब मैंने देखना है क्या इसमें सिग्मा एच एग्जिस्ट करता है। तो ये जो हमारा जो स्ट्रक्चर होता है ना XeCl4 का, ये आपको पता ही है कि कैसा होता है। तो ये देखिए हमारे पास ये जो मॉलिक्यूल है इस तरह से होता है। अब देखें कि क्या इसमें सिग्मा एच एग्जिस्ट करता है, तो अगर मैं इसको ऐसे काटता हूँ दरमियान से तो मतलब सिग्मा एच मेरा एग्जिस्ट करता है, यानी ये मेरा जो प्रिंसिपल एक्सिस है इसके अक्रॉस अगर मैं ऐसे काटता हूँ तो सारे एटम्स मेरे आधे आधे हो जाएंगे, तो मतलब इसमें सिग्मा एच भी एग्जिस्ट करता है। सिग्मा एच एग्जिस्ट करने का ये मतलब है कि हमारे पास इसमें ऐसे मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कि हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट करता है। अब ये देखें कि हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट कर रहा है, ठीक है। एग्जिस्ट करते वक्त हमारे पास जो सिग्मा we है, ठीक है, वो कौन सा है, ऑड है या इवन है। देखिए हमारे पास जो सिग्मा वी इसमें कितने हैं, चार सिग्मा वी हैं, इवन है। तो इवन सिग्मा वी का मतलब ये है कि उसमें से हाफ सिग्मा डी होंगे और हाफ क्या होंगे, हाफ सिग्मा वी होंगे। तो मैं इसको क्या कहूँगा कि मेरे पास ये जो चार सिग्मा वी हैं इसमें से मेरे दो जो हैं वो क्या होंगे, सिग्मा डी होंगे और बाकी दो क्या होंगे मेरे, सिग्मा वी कहलाएंगे। ठीक है, अब देखें कि ये हमारे पास जो है ना मेन कॉन्सेप्ट तो था ये, लेकिन जो है ना कुछ बुक्स ऐसे कहती हैं कि अगर हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट कर जाता है तो हम कहेंगे उसमें सिग्मा डी बिल्कुल ही नहीं है, चाहे इवन हो चाहे ऑड हो। ठीक है, सिग्मा डी एग्जिस्ट ही नहीं करता। ये कुछ बुक्स ऐसे कहती हैं। जो मैंने आपको बताया वो हमारा मेन कॉन्सेप्ट है कि अगर हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट करता है और सिग्मा वी हमारा इवन नंबर में है तो उसमें से हाफ सिग्मा डी होंगे, हाफ सिग्मा वी होंगे। लेकिन कुछ बुक्स ऐसा कहती हैं कि अगर हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट नहीं करता, ठीक है, अब मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कि according to some other books, according to some other books, कि अगर हमारे पास कुछ जो और बुक्स हैं, टू सम अदर बुक्स, उन लिहा, उनके लिहाज से अगर हमारे पास सिग्मा एच प्रेजेंट हो जाता है तो इस केस में हमारे पास ऑल सिग्मा वी होंगे और हमारे पास नो सिग्मा डी, यानी किसी को भी हम सिग्मा डी नहीं कहेंगे। हमारे पास जो है आ, सारे के सारे क्या कहलाएंगे, सिग्मा वी कहलाएंगे, इनमें से कोई भी सिग्मा डी नहीं कहलाएगा। मतलब कि अगर हमारे पास सिग्मा एच, यानी कुछ बुक्स के मुताबिक अगर हमारे पास सिग्मा एच प्रेजेंट हो जाता है तो उसमें हम किसी को भी सिग्मा डी नहीं कहेंगे। लेकिन हमारे पास जो मेन कॉन्सेप्ट है, मेन कॉन्सेप्ट हमें क्या कहता है, मेन कॉन्सेप्ट हमें ये कहता है कि अगर हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट करता है तो उसमें से सिग्मा वी देखना है इवन या ऑड होंगे। ऑड में हमारे पास क्या होता है कि एग्जिस्ट नहीं करता, और इवन में हमारे पास क्या होता है कि आ, हमने वो हाफ हाफ देखना होता है। और इसी तरह अगर हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट कर जाता है, और इस, इसी तरह अगर हमारे पास सिग्मा एच एग्जिस्ट नहीं करता तो उसमें जितने भी सिग्मा वी होंगे वो सारे सिग्मा डी कहलाएंगे, प्रोवाइडेड दैट कि वो टू सी टू एक्सिस में से पास कर रहे हों। ठीक है, तो ये था हमारा dihedral plane of symmetry. इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम इन्वर्जन को डिस्कस करेंगे। अल्लाह हाफिज़।